हेलो एवरीवन, आज हम लर्न करेंगे errors in the use of pronouns. Pronouns के यूज़ में क्या क्या गलतियां हो सकती हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में pronouns के यूज़ के ऊपर किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको जानने के लिए आप देखते रहिए इस वीडियो को अंत तक। सो चलिए शुरू करते हैं। देखिए pronoun क्या होता है। A word which is used in place of a noun is called pronoun. ऐसा जो वर्ड है जिसको हम नाउन के स्थान पर प्रयोग करें उसको हम pronoun कहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, Ram is a doctor, Ram is my friend. अगर हमने यहाँ पे राम दूसरी बार लिखा है तो ये अच्छा नहीं लगता है। इस रेपिटेशन से बचने के लिए हम pronoun का प्रयोग करते हैं। इस सेंटेंस को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, Ram is a doctor, he is my friend. तो यहाँ पे जो ही है ये pronoun है, क्योंकि ये नाउन राम की जगह हमने इसका उपयोग किया है। तो देखिए फर्स्ट जो है एक कंसेप्ट है जो who subject के लिए यूज होता है, हुम ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है। कई बार हमें नहीं पता चलता कि हु के जो है सब्जेक्ट जो है हु आएगा या हुम आएगा। तो इसके लिए जहाँ पे मैंने सब्जेक्ट के आगे ही लिखा है, हुम के आगे हिम लिखा है। ये एक ट्रिक है ही हिम, इसकी मदद से हमें पता चल जाता है कि हु आएगा हुम आएगा। अगर देखिए किसी क्वेश्चन का आंसर हमें ही मिले तो हु लगेगा, अगर किसी क्वेश्चन का आंसर हिम आए तो हुम आएगा। जैसे देखिए जहाँ पे whom do you think saved the boy, तो आ, इसका आंसर आएगा he saved the boy. तो जहाँ पे जो फर्स्ट सेंटेंस है जहाँ पे हुम नहीं आना था, ये गलत था, तो इसको जो हम ठीक करेंगे, जहाँ पे जो इसका जो राइट है जहाँ पे आएगा आ, आंसर ही आ रहा है, तो यहाँ पे हु का प्रयोग होगा। तो सेकंड वाला सेंटेंस ठीक है, फर्स्ट वाला हमारा सही है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, who did he invite, तो इसका आंसर आएगा ही इनवाइटेड हिम। हिम आ रहा है तो it means कि हुम का प्रयोग होगा। तो यहाँ पे जो हु का प्रयोग गलत है, और यहाँ पे ठीक कैसे होगा, हुम did he invite. तो इस तरह से सब्जेक्ट के लिए हु और ऑब्जेक्ट के लिए हुम का प्रयोग होगा। नेक्स्ट है बिटवीन। बिटवीन जो है टू पर्सन या थिंग्स के लिए लगाते हैं। एमंग कब लगता है, जब टू पर्सन या थिंग्स से ज़्यादा बात हो रही हो, दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं से ज़्यादा की बात हो रही हो। जैसे एग्जाम्पल देखिए, the property was divided among two brothers, जहां पे एमंग का प्रयोग हो गया और हम टू ब्रदर्स की बात कर रहे हैं, तो it means कि टू कब आएगा, आ, आ, जो है टू ब्रदर हो, टू पर्सन या थिंग्स हो तो क्या आता है, बिटवीन आता है। तो जो फर्स्ट सेंटेंस है हमारा गलत है, तो इसको ठीक कैसे करेंगे, the property was divided between two brothers, क्योंकि दो की बात है इसलिए जहां पे बिटवीन का प्रयोग हो गया। नेक्स्ट देखिए, he distributed sweets between four children. हमने अभी अभी पढ़ा अगर दो से ज़्यादा की बात हो रही हो तो एमंग आएगा, तो जहाँ फोर है ये दो से ज़्यादा है, तो जहाँ पे बिटवीन का प्रयोग जो गलत है इसको ठीक कैसे करेंगे, he distributed sweets among four children. तो ये था बिटवीन और एमंग का प्रयोग। नेक्स्ट है ईच अदर वन अनदर। इसी तरह ईच अदर भी टू पर्सन या थिंग्स के लिए उपयोग करेंगे। वन अनदर कब करेंगे, more than two person or things, जब दो पर्सन या वस्तुओं से ज्यादा की बात हो रही हो। जैसे एग्जांपल है, The two sisters love one another, जहां पे दो है तो इसलिए वन अनदर नहीं आएगा, तो ये गलत है। ठीक कैसे करेंगे? The two sisters love each other. Next देखिए, the people of different countries should help each other. जहां पे देखिए पीपल ऑफ डिफरेंट कंट्रीज, जहां पे दो से ज्यादा की बात हो रही है तो ईच अदर नहीं आएगा, तो इसको ठीक कैसे करेंगे? ये फर्स्ट वाला गलत, सेकंड वाला जो सेंटेंस ये गलत है, तो इसको ठीक कैसे करेंगे? The people of different countries should help one another, क्योंकि दो से ज्यादा की बात हो रही है। नेक्स्ट देखिए, हुज पर्सन्स के लिए लगाएंगे, विच लाइफलेस थिंग्स के लिए होगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए, this is the boy the parents of which have died. अब देखिए विच हमने अभी पढ़ा लाइफलेस थिंग के लिए, तो बॉय तो अभी जो है जीवित है, तो बॉय पर्सन है, तो यहाँ पे विच का प्रयोग नहीं आएगा, तो इस यहाँ पे हुज का प्रयोग आएगा, इसलिए जो फर्स्ट सेंटेंस ये गलत है। तो ठीक कैसे होगा? This is the boy whose parents have died. Next example देखिए, this is the car whose window is broken. अभी अभी हमने पढ़ा लाइफलेस थिंग के लिए विच का प्रयोग होगा, तो जहां पे जो कार है ये लाइफलेस है, इसलिए हुज जहां पे गलत है, इसको ठीक कैसे करेंगे? This is the car the window of which is broken. तो इस तरह से हुज और विच का प्रयोग आपने करना है। नेक्स्ट देखिए, ईच, आइदर, नाइदर के साथ हमेशा सिंगुलर pronoun और सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। एग्जाम्पल देखिए, जहां पे either of the students get their gift, जहां पे जो है गेट, तो जहां पे हमने अभी पढ़ा इनके साथ सिंगुलर pronoun और सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा, तो इसको ठीक कैसे करेंगे? आइदर ऑफ the students, जब भी हम आइदर ऑफ स्टूडेंट्स की बात करेंगे मतलब हर स्टूडेंट्स में से कोई एक, तो जहां पे गेट नहीं आएगा गेट्स आएगा, क्योंकि सिंगुलर वर्ब है, थर्ड पर्सन का सिंगुलर हो तो वर्ब के साथ एस आई एस लगता है, तो जहां पे गेट्स का प्रयोग होगा। और देयर की जगह क्या आ गया? हिज आएगा, क्योंकि आइदर इनके ईच, आइदर, नाइदर के साथ क्या आएगा? सिंगुलर pronoun और सिंगुलर वर्ब। जहां पे जो है देयर का प्रयोग गलत था और गेट का प्रयोग भी गलत था, तो इसलिए ये सेंटेंस गलत है। ठीक कैसे करेंगे? Either of the students gets his gift, get की जगह गेट्स आएगा और देयर की जगह हिज आएगा। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, Neither of them get their turn. तो यहाँ पे नाइदर ऑफ देम, तो सिंगुलर वर्ब गेट जो है गेट्स आएगी, गेट्स आएगा और देयर की जगह क्या आ गया हिज, क्योंकि सिंगुलर pronoun भी आएगा, सिंगुलर वर्ब आ गई और सिंगुलर pronoun आ गया, तो इसलिए ये वाला सेंटेंस गलत है और जो इसके नीचे है बिल्कुल वो बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ईच ट्राइड their luck, तो जहां पे जो है ईच के बाद हमने अभी पढ़ा सिंगुलर pronoun सिंगुलर वर्ब, तो देयर नहीं आएगा, तो देयर की बजाय क्या आएगा, जहां पे हिज आएगा, ईच ट्राइड his luck. और इसी तरह एवरी वन के बाद भी सिंगुलर वर्ब आएगी, जैसे एग्जाम्पल है every one of the students was happy, तो जहां पे ये सिंगुलर वर्ब आ गई। एक और एग्जांपल देखिए, everyone should obey his parents, तो ये दोनों सेंटेंस ठीक हैं। नेक्स्ट देखिए, either neither should be used in reference to two persons. अगर दो की बात हो, हो रही हो तो हम जो है आइदर नाइदर should का प्रयोग करते हैं। और वेयर एज एनी वन और नन कब करते हैं, जब मोर देन टू, जब दो से ज्यादा की बात हो रही हो, और वर्ब हर केस में सिंगुलर ही आएगी। एग्जाम्पल देखिए, neither of the five girls have learned their lessons. तो अभी हमने पढ़ा है जो नाइदर आएगा अगर हम दो की बात करेंगे तो जहां पे फाइव गर्ल्स की बात हो रही है तो it means जहां पे नाइदर नहीं आएगा, जहां पे आएगा नन आएगा। और none of the five girls has learned their lesson, तो जो है ये सेंटेंस गलत था क्योंकि जहां पे जो नाइदर का प्रयोग नहीं होगा, नन का प्रयोग होगा और वर्ब भी सिंगुलर आएगी। नाइन और neither of the five girl has learned their lesson, तो जो है हमारा सेकंड सेंटेंस ठीक है। नेक्स्ट देखिए, none of these two cars are useful, जहां पे दो कार की बात हो रही है तो जब दो की बात होगी तो नाइदर आएगा और वर्ब भी जो है आर नहीं आएगी, इज आएगी। तो जहां पे नन का प्रयोग गलत है क्योंकि जहां पे दो की बात हो रही है तो ये सेंटेंस गलत है। इसको ठीक कैसे करेंगे, neither of these two car is useful, तो इस तरह से हमारा ये सेंटेंस ठीक हो गया है। नेक्स्ट देखिए, कंपैरिजन हमेशा सेम केसेस के बीच में होता है, मतलब अगर सब्जेक्टिव केस हो तो सब्जेक्टिव केस के अंदर कंपैरिजन होगा, अगर ऑब्जेक्टिव केस हो तो ऑब्जेक्टिव केस के अंदर कंपैरिजन होगा। और कंपैरिजन के लिए हम then या एज का प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, he is as fast as me, तो जहां पे देखिए जो ही हमारा सब्जेक्ट है और मी हमारा ऑब्जेक्ट है, तो जहां पे जो कंपैरिजन है सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बीच में हो गया। लेकिन अभी अभी हमने क्या पढ़ा, सेम केसेस के अंदर कंपैरिजन होता है, तो इसको ठीक कैसे करेंगे, इसको ठीक हम करेंगे he is as fast as I, दोनों सब्जेक्ट आ गए क्योंकि सब्जेक्टिव केस के अंदर अब कंपैरिजन हो गया। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, my city is better than your city, तो यहाँ पे देखिए, हाँ मेरा जो शहर है आपके शहर से अच्छा है, तो my city का आपकी सिटी से कंपैरिजन हो गया। लेकिन जहाँ पे एक बात ये आ गई, सिटी दो बार आ गया, तो जब भी जो नाउन है दो बार नहीं लिखा जाता, अगर एक ही नाउन का कंपैरिजन हो, जैसे my city your city, तो दो बार नहीं लिखा जाएगा। तो इसको हम ठीक कैसे करेंगे, my city is better than yours, इस तरह से इसको हम ठीक कर लेंगे। हाँ, अगर दो बार हम कब लिख सकते हैं, अगर सिटी का कंपैरिजन विलेज से कर रहे हैं। जैसे एग्जांपल है, my city is better than your village, तो ये ठीक है। नेक्स्ट देखिए example, I know as much as her, तो जहां पे I know you as much as her, मैं आपको जानता हूं। यहाँ पे देखिए यू जो है एक ऑब्जेक्ट है और हर भी एक ऑब्जेक्ट है, तो दोनों का कंपैरिजन ठीक है, ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखिए, they accept him expect him more than me, वो उससे आशा करते हैं मेरे से ज़्यादा। जहाँ पे हिम और मी का कंपैरिजन है, दोनों ऑब्जेक्टिव हैं, तो इसलिए ये सेंटेंस भी ठीक है, क्योंकि हमेशा सेम केसेस के अंदर ही कंपैरिजन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, possessive adjective must agree with its antecedent. Antecedent antecedent वो होता है जो इससे पहले आए। जो पोजेसिव एडजेक्टिव है ये अपने एंटीसीडेंट से एग्री होना चाहिए। जैसे एग्जांपल देखिए, the boy obeys her mother, जहां पे जो बॉयस है वो अपनी माता का पालन करता है। यहाँ पे किसकी बात हो रही है, देखिए बॉय, जहाँ पे जो एंटी पोजेसिव जो है एडजेक्टिव क्या है, हर है, तो आ, इसका जो एंटीसीडेंट क्या हुआ, बॉय हुआ, तो पोजेसिव एडजेक्टिव हर का जो है बॉय से, लेकिन बॉय के लिए हर का प्रयोग नहीं आता होता, तो बॉय के लिए किसका प्रयोग होगा, हिज का प्रयोग होगा। तो इसको ठीक कैसे करेंगे, the boy obeys his mother. Next देखिए, the girl likes his father, तो देखिए जहां पे पोजेसिव एडजेक्टिव है हिज और इसका एंटीसीडेंट है गर्ल, तो गर्ल के लिए हिज नहीं आएगा, क्या आएगा, हर आएगा, तो इसलिए ये सेंटेंस गलत है। तो इसको ठीक कैसे करेंगे, the girl likes her father. तो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल है रिलेटिव pronoun अपने से पूर्व सब्जेक्ट जिसको हम एंटीसीडेंट कहते हैं उसके अनुसार वर्ब लेता है। जैसे एग्जाम्पल है, रिलेटिव pronoun क्या हुआ, जैसे I like the girl who help the poor, जहां पर रिलेटिव pronoun है who, relative pronoun जो है अपने से पूर्व जो सब्जेक्ट है जिसको हम एंटीसीडेंट कहते हैं उसके अनुसार, तो जो हु का एंटीसीडेंट एंटीसीडेंट है गर्ल, तो इसके अनुसार वर्ब लेगा। जो गर्ल है ये थर्ड पर्सन का सिंगुलर है, तो अगर थर्ड पर्सन का सिंगुलर हो तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ जो है एस आई एस लगता है। जहाँ पे हेल्प के साथ देखिए एस आई एस नहीं लगा है, इसलिए ये सेंटेंस गलत है। तो इसको हम ठीक कैसे करेंगे, I like the girl who helps the poor, जो हु है इसने अपने रिलेटिव pronoun जो है गर्ल, इसके अनुसार जो है वर्ब का प्रयोग हुआ है जहाँ पे। तो आपने इस बात को भी स्मरण रखना है, रिलेटिव pronoun अपने से पूर्व सब्जेक्ट जिसको हम एंटीसीडेंट कहते हैं उनके उस, उसके अनुसार जो है वर्ब लेता है। नेक्स्ट देखिए, इट के यूज में कई बार हमें कंफ्यूजन हो जाती है। इट हमें पता है लाइफलेस थिंग्स के लिए यूज होता है, समय बताने के लिए इट का प्रयोग होता है, मौसम के लिए भी प्रयोग होता है, लेकिन अगर बेबी और चाइल्ड की बात करें तो वहां भी इट का प्रयोग होता है। जनरली हम वहां पे गलती कर देते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, every children like their praise जो है, तो जहां पे पहली बात एवरी मतलब एक है, तो एवरी का मतलब हर uh, जो है हर बच्चा, तो हर चिल्ड्रन जो है बहुत ज़्यादा है, ये प्लूरल है, तो इसको हम ठीक कैसे करेंगे, एवरी चाइल्ड आएगा यहाँ, लाइक it's praise, क्योंकि जहाँ पे देयर नहीं आएगा, हमने अभी पढ़ा है जो बेबी के लिए या जो है चाइल्ड के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, इट का प्रयोग करेंगे, तो इसलिए जो है ये सेंटेंस गलत है। ठीक कैसे करेंगे, every child likes its praise. Next देखिए, each babies will pay their own game, will play their own game. तो ईच बेबीज, पहली बात जो है ईच बेबीज, तो बेबीज नहीं आएगा जहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा बेबीज, ईच बेबीज मतलब हर एक बेबी, तो प्लूरल नहीं आएगा, जहाँ पे आएगा each baby will play its own game, क्योंकि बेबी के लिए भी इट का प्रयोग होगा। तो ये सेंटेंस गलत है और जो बिल्कुल नीचे वाला सेंटेंस है ये ठीक है। तो इट का यूज बेबी और चाइल्ड के लिए भी होता है। नेक्स्ट देखिए, वन के साथ हिज या हर का प्रयोग करना गलत होता है। वन के साथ हमेशा वंस का ही प्रयोग होता है। जब वन के साथ किसी और का जो है pronoun हम नहीं लगा सकते, वन के साथ हमेशा वंस ही आएगा। एग्जाम्पल देखिए, one should do his duty, तो अभी जो है ये सेंटेंस गलत है क्योंकि वन के बाद जो है हिज नहीं आता, वन के बाद हमेशा वंस ही आएगा। नेक्स्ट देखिए हमारे पास एग्जाम्पल है, the verbs avail, absent, enjoy, apply, resign, acquit, drink, overreach, exert, distinguish, take, reflexive pronoun. ये वो वर्ब हैं जिनके बाद जो है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस आता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, he must avail of this opportunity, तो इस वर्ब के बाद हमने पढ़ा है कि रिफ्लेक्सिव pronoun आएगा, जहां अवेल के बाद कोई भी रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं है, इसलिए ये गलत है। इसको ठीक ऐसे करेंगे, he must avail himself of the opportunity. Next example देखिए, she absented from the class, तो इसके बाद भी अब्सेंट अब्सेंटेड के बाद कोई रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं है, इसलिए ये सेंटेंस गलत है। इसको ठीक करेंगे, she absented herself from the class, the students enjoyed at the party, तो इंजॉयड के बाद भी जो है रिफ्लेक्सिव pronoun आता है, तो इसको ठीक कैसे करेंगे, ये सेंटेंस गलत है, यहाँ पर रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं है इंजॉयड के बाद। The students enjoyed themselves at the party, themselves reflexive pronoun आ गया। She prides upon her achievements, जो जहाँ पे जो वर्ब हमारे पास जो प्राइड है, इसके बाद भी देखिए जो है रिफ्लेक्सिव pronoun आना चाहिए, लेकिन जहाँ पे रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं है इसलिए ये सेंटेंस गलत है। तो she prides herself upon her achievements, इस तरह से ये सेंटेंस हमारा ठीक हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, कुछ ऐसी वर्ब्स होती हैं उनके बाद रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं आता, अगर हम रिफ्लेक्सिव pronoun लगा दें तो वो गलत हो जाता है sentence. The verbs qualify, rest, enlist, break, bath, dash, keep, break, set, make, stop, steal, move, open, draw, rest, roll, burst, hide, feed, gather and spread are not followed by reflexive pronoun. In verbs के बाद कभी भी रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं आता। जैसे एग्जांपल है, she kept herself away from the keep function, तो हमने अभी अभी पढ़ा कीप के बाद जो है, कीप की फॉर्म होती है कीप केप्ट केप्ट, कीप के बाद रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं आएगा, तो ये सेंटेंस गलत है। तो इसको ठीक कैसे करेंगे, she kept away from the function. Let us our self rest at the bed, rest के साथ भी जो रिफ्लेक्सिव pronoun नहीं आता है तो इसलिए जो ये सेंटेंस गलत है। Let us rest at the bed. Hide के बाद भी जो है रिफ्लेक्सिव pronoun का यूज गलत होता है, तो ये सेंटेंस गलत है। He hide himself in the room, इसको ठीक कैसे करेंगे, he hide in the room. Next देखिए ऑर्डर ऑफ पर्सन्स। जनरली अगर हम सिंगुलर pronouns की बात करें और जो है एक जो है पॉजिटिव बात करें या गुड मैनर की बात करें तो जो ऑर्डर होता है पर्सन का वो होता है टू थ्री वन, मतलब सेकंड पर्सन आएगा, थर्ड पर्सन आएगा, फर्स्ट पर्सन आएगा। कब? सिंगुलर pronouns हो और हम पॉजिटिव कोई बात कर रहे हों। जैसे एग्जांपल है आई, you and ही, जहां पे आई, यू और ही तीनों सिंगुलर pronoun है, लेकिन ऑर्डर ऑफ पर्सन क्या है? आई फर्स्ट है और यू जो है सेकंड है और ही जहां पे थर्ड है। जहां पे ऑर्डर हमारा आ गया, देखिए जहां पे ऑर्डर हमारा आया फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। इसको ठीक कैसे करेंगे? तो सेकंड आएगा पहले, फिर थर्ड आएगा, फिर फर्स्ट। तो you second person आ गया, इसलिए हमारा जो जो है ये ऑर्डर जहां पे जो गलत है, जहां पे देखिए इसको हम आ, कैसे आ, करेंगे, देखिए इसको I you and he, I first है, you second है और ही थर्ड है। इसको हम ठीक करेंगे, यू हमारा सेकंड पर्सन आ गया, फिर ही थर्ड आ गया और आई फर्स्ट आ गया। तो इसलिए ऊपर वाला सेंटेंस गलत था और ये नीचे वाला ठीक है, क्योंकि इसमें ऑर्डर टू थ्री वन आ गया। लेकिन अगर हम कोई नेगेटिव बात कर रहे हो, किसी भूल या अपराध या गलती की बात कर रहे हो, तो ये ऑर्डर वन थ्री टू हो जाता है। तो मतलब वन थ्री टू का मतलब फर्स्ट पर्सन आ जाएगा पहले, फिर थर्ड आएगा, फिर सेकंड आएगा। एग्जाम्पल देखिए, you, I and he are responsible for this blunder. You second है, आई फर्स्ट है और ही थर्ड है। जहां पे सेकंड, फर्स्ट, टू, वन और थ्री, टू वन थ्री का ऑर्डर बन गया है। तो लेकिन यहाँ पे देखिए ब्लंडर, जहाँ पे भूल या अपराध या नेगेटिव सेंस निकल रही है, तो ऑर्डर क्या आएगा? One three to. तो इसको वन थ्री टू कैसे करेंगे? आई फर्स्ट पर्सन आ गया और थ्री का मतलब थर्ड पर्सन आ गया एंड you का मतलब सेकंड पर्सन आ गया। तो I, he and you are responsible for this blunder. इस तरह से ये सेंटेंस ठीक हुआ। नेक्स्ट देखिए, लेकिन अगर हम प्लूरल pronouns की बात कर रहे हों तब ये चाहे वो सेंटेंस की पॉजिटिव सेंस निकले चाहे नेगेटिव निकले, तब ऑर्डर हमेशा वन टू थ्री होता है। कब? अगर प्लूरल pronouns की बात करें। जैसे एग्जांपल है वन टू थ्री का मतलब फर्स्ट पर्सन, फिर सेकंड, फिर third. They, you and we are taking pledge against COVID nineteen. तो दे क्या है? थर्ड पर्सन है, you second है और we first है। जहां पे थर्ड, सेकंड और फर्स्ट ये ऑर्डर बन रहा है। तो यहाँ पे देखिए तीनों क्या हैं? प्लूरल pronouns हैं। तो ऑर्डर क्या आना चाहिए? One two three. First person पहले लगाएंगे तो हम जो है इस ये गलत है, इसको ठीक कैसे करेंगे? वी पहले आ गया, उसके बाद सेकंड यूज का यू का यूज करेंगे, फिर third and they, we you and they are taking pledge. तो इस तरह से देखिए सिंगुलर pronouns हो और पॉजिटिव सेंस की बात कर रहे हो two three one, singular pronoun हो और अगर नेगेटिव बात कर रहे हो हम तब ऑर्डर हो गया वन थ्री टू। लेकिन अगर प्लूरल pronouns हो तो ऑर्डर होगा one three one two three. So इस तरह से नेक्स्ट देखिए, as can be used as a relative pronoun after such as the same. जो एज को हम जो हैं एक रिलेटिव pronoun की तरह यूज कर सकते हैं, कब? After such as the same. जैसे एग्जांपल देखिए, I like such boys who are serious minded. तो जहाँ पे देखिए एज को हम रिलेटिव pronoun की तरह भी यूज कर सकते हैं। जहाँ पे सच के बाद क्या आया? हु, तो जहाँ पे हम हु की जगह क्या करेंगे? एज का प्रयोग करेंगे। I like such boy as are serious minded. इस तरह से ये सेंटेंस हमारा ठीक हो गया। नेक्स्ट देखिए, it is such book that will help you. जहां पे सच है तो सच के दैट का प्रयोग नहीं आएगा, सच के बाद किसका प्रयोग आएगा? एज का प्रयोग आएगा। It is such a book, it is a such a book as will help you. Next देखिए, you can take away as many apples that you like. जहां पे देखिए एज का प्रयोग हुआ है तो एज के बाद एज ही आएगा, दैट नहीं आएगा। तो इसको हम ठीक कैसे करेंगे? You can take away as many apples as you like. Next देखिए, I sang the same way that you did. Same के बाद भी एज का प्रयोग होता है तो सेम के बाद दैट का प्रयोग नहीं आएगा। I sang the same way as you did. इस तरह से इस सेंटेंस को हम ठीक कर सकते हैं। So thanks for watching video. इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की वीडियो बनाने की मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। So have a nice day.